प्यारे बच्चों, अब हमारे सामने एक बहुत ही महत्रपूर्ण प्रमे आने को है, प्रमे 11.8, इसे हम मद्ध बिंदु प्रमे के नाम से भी जानते हैं, मद्ध बिंदु प्रमे का आशा है कि किसी त्रभुज में ये दि किले दो भुजाओं के मद्ध बिंदु को हम मिला यह सब्सक्राइबिए दियरी डिय którą आपस मिला दे तो यह में प्रूफ करना है यह हमें देखना है क्या D E B C के समनांतर है तो प्रमे यह कहता है कि यह जो मद्द बिंदू को मिलाने वाला रेखा खंड है वो B C के आधा B C के आधे के बराबर होता है और उसके समनांतर भी होता है एक पर फिर से आप इस बात को गौर से समझें किसी भी त्रपूज A B C में ह और उसमें किनी दो भूजाओं अभी हमने भूजा A B और A C को संदर्द के लिया और उनके मद्द बिंदू क्रम्शाज D E को मिला दिया तो यह जो D E है वो B C के समनांतर भी होगा और उसकी लंबाई D E के लंबाई B C के लंबाई की आधी होगी यह हमें सिद्ध करना है तो चलिया हमें दिया क्या है यह पहले हम लिखले हमें दिया है तरीभुच A B C में A B C में A B का मद्द बिंदू है याना AD बराबर DB है ऐसा लिख सकते हैं AD बराबर DB है यह आप कह सकते हैं दूसरी बात EAC का मद्ध बिंदू है इसे आप गणिती रूप से लिख सकते हैं कि AE बराबर EC AE बराबर EC इस तरह से भी आप लिख सकते हैं ये दो चीद हमें दी हुई है और हमें सिद्ध करना है सिद्ध करना है कि DE समनांतर BC के DE समनांतर है BC के एक बात ये हमें सिद्ध करनी है और दूतरी बात सिद्ध करनी है कि DE BC की आदि भी है यानि आप इसे ऐसा लिख सकते हैं DE बराबर एक बटे दो BC ये दो कथन हमें दिये हुए हैं जो हमें सिद्ध कर रहे हैं तो चलिए हम शुरू करें अपने काम को और जैसा कि आपने प्रवांग समता की गुण का प्रयोक किया था रिभूजी को सर्वांग समता का यहां भी हम कुछ वैसा ही करेंगे और समवनांतर चत्रभूश के भी गुण का इस्तमाल करेंगे क्यूंकि आप hay यहां पर यह देखा कि डिए और बीचि समवनांतर है यही किसी से तरह से हम यह दिए डीए और चत्रभुश के रूप प्र प्रदर्शित कर पाएं व्यत कर पाएं तो हम बता सकेंगे कि डी और भी समवनांतर हैं इसके लिए हम डी को थोड़े बंढ़ाते है कि हम डी की रचना कुछ आगे तक लेके जाते हैं और इसको किसी बिंदू तक बढ़ाते हैं कि मालीजे हमने इसे इस तरह से बढ़ाया और इस बड़े भाग में जितने डी के लंबाई है ठीक, उसके बराबर हिस्सा हमने यहां पर लिया और यह भी निशान लगा दिया यहनि एक बिंदू हमने हाँ पर एफ ऐसा लिया कि एफ बराबर डी यह हमारी रचना है हमने रचना में डी को आगे बढ़ाया तो एक नया देखा करने नई किरण हमें मिल रही है और उसमें हमने बिंदू F इस तरह से लिया कि EF की लंबाई D E के बराबर हो जाए यानि ये जो भुजा है वो इस भुजा के बराबर हो जाए तो हमने DF बना लिया अब A F और C को हम आपस मिला ले चलिए ये भी काम हम कर ले A F और C को आपस मिला लेते हैं तो आप देख रहे हैं कि ऐसा करने से हमें एक चत्रभुज की आकरिती मिल रही है ये आपने बहुत सावधानी से A F और C को मिला लिया अब आप देख रहे हैं कि आपके सामने एक चत्रभुज बना हुआ दिखाई पढ़ रहा है इसका नाम आप कहा सकते हैं D B C F अब जो बात हमें प्रमानित करने थी वो ये थी कि D E B C के समनांतर है यदि हम D F को B C के समनांतर सिद्ध कर दें तो ये बात सिद्ध हो जाएगी और D F को B C के समनांतर सिद्ध करने के लिए हमें करना होगा कि हम इस पूरे चत्रभुज को एक समय अंतर चत्रभुज की रूप में शिद्ध कर पाएं यहीं आपको इस पूरे चित्र में और खास बात नदर आ रही होगी कि एक तुर्भुज आपको यहां बना हुआ दिखाए पड़ रहा है और दूसरा त्रिभुज यहां बना हुआ दिखाए पड़ रहा है अब जरह गौर से देखें आप तो आपको लगे गए कि दोनों त्रिभुज काफी को शेख दूसरे से मिलते जुलते हैं क्या सर्वांग सम दिख रहे हैं आपको लेकिन क्यों दिखने से काम नहीं चलेगा आपको यह देखना पड़ेगा प्रदर् बड़े तो यह चिज़ आपको रशना से मिली हैं रशना से आपको मिला है कि de और ef बड़े बड़े यह आपने जान बुछ कर बड़ाया अपने रशना ऐसी की दूसरे चीज़ देखिए बिंदू e ac अब यह आपको दिया हुआ था यानि आपको दी भी बात थी कि a e और e c यह आपके पास यहां पर मौझोध है कि ae, ec के बराबर है आप इसे भी लिख ले ae b.c तो इन दोनों तरि भूज़ा में आप देख रहे हैं कि यह वाली घुजा इसके बराबर है और यह भूजा इस भूजा के बराबर है आपने कमाल कर लिए आपने इन दोनों भूजाओं कर दिए इन दोनों पुंद्ध के वराबर सिद्ध कर दिया है नोनों की बीच कोण यहां गार कर गवे यहाँ पर बीच के कोण यह है इनके बारे में आप क्या कहते हैं क्या यह बराबर है बेशा के दोनों कोण बराबर है और बताईए क्यों बराबर है आप ठीक सोत रहे हैं यह दोनों शिर्षा भी मुग कोण है एक रेखा खंड यह है दूसरा रेखा खंड यह है दोनों एक द D-ría- great human hoot C-I-E F-K तो लिजिए, आपके पास तीनों चीजें हादिर है है जिनकी मदासे आप कह सकते कि हाँ यह दोनों त्रिभुज हैं इस त्रिभुज इस त्रिभुज के बराबर है यह बे test और इन दोनों के बीच और आप देख रहें कि भुजा कौन भुजा वाले प्रमे के आदार पर आप कह सकते हैं कि त्रिभुज ADE सर्वांग सम है त्रिभुज EFE के त्रिभुज CFE के अब ये दोनों त्रिभुज सर्वांग सम हो गया तो इससे फायदा क्या हुआ आप गौर से देखें अगर तो आपको पता चलेगा कि इनके जो शेश अवय हैं वो भी आपसे बराबर होंगे यानि ये वाली भुजा इस भुजा के बराबर होगी इससे क्या फायदा हो रहा है ये भुजा इस भुजा के बराबर है और ये भुजा इस भुजा के बराबर है यहां आपने लिखा है AD बराबर DB तो आप इस पूरे कथम के इस तरह से लिख सकते हैं कि चुकि दोनों त्रिबु सरवांग सम हैं इसलिए इन दोनों त्रिबुजों के सभी संगत भुजाएं और संगत कौन आपस भराबर होंगे तो हम लिख सकते हैं कि AD बराबर C F या C F बराबर इस बुजा की बात कर रहे हम C F बराबर AD और चुकि AD बराबर है DB के यह आपने पहले लिख लिख लिखा है कि या दिया हुबा था ये बराबर है DB के यानि CF और DB पे आपस में बराबर होंगे तो इससे आप ऐसा लिख लिए कि CF बराबर DB यानि आपने इस भुजा को इस भुजा के बराबर सिद्ध कर लिया यह आपकी बड़ी उपलब्दी है अब आप देखिए और क्या कर सकते है चोंकि यह कोण और यह कोण इन दोनों रेखाओं को तिर्यक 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 रेखाओं को पर दित हो रहा है, यानि कोण ADE और कोण CFE यह दोनों एक आंतर कोड हैं, और स्ट्रिबूत के सर्वान समता के आधा हार पे दोनों बराबर हैं, यानि जो आपकी भूजा CF है वो DA के समना आंतर होगी, और इसलिए CF को आप इस पूरे के समना आंतर भी किया सकते हैं, और यह दोनों रेखा है समान अंतर हो जाएंगी तो देखिए इस बात को हम लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे सी एफ और डी ए सी एफ और डी ए को तिद्रेक रेखा डी एफ तिद्रेक रेखा डी एफ काटती है तो कोण एडी ए और कोण सी एफ ए कोण सी एफ ए एक अंतर कोण के रूप में हमारे सामने आते हैं एक अंतर कोण और ये दोनों कोण जो कि सर्वांग सम्त्रिभुच के संगत कोण है इसलिए बराबर भी है तो आप इह लिख सकते हैं कि कोण एडी ए बराबर कोण सी एफ ए ये बराबर है क्योंके सर्वांग सम्त्रिभुच के संगत कोण है और ये बराबर है तो एक अंतर कोण बराबर होने के दशा में आप कहा सकते हैं कि CF और DA समनांतर है ये बड़ा प्रणाम आपको मिला CF समनांतर DA के ये रेखाखंड इस रेखाखंड के समनांतर है और चुक्छे ये DA पूरा BA का ही पार्ट है तो आप कहा सकते हैं कि CF समनांतर BA इसका प्रणाम ये भी है कि यह जो CF है वो समनांतर है पूरी रेखा BA के तो आप देखिए दो परणाम आपके पास है कि CF और D भी बराबर है और दूसरी चीज आपको मिल रहे हैं कि CF BA के समनांतर यानि BD के भी समनांतर है तो यह दोनों रेखा खंड इस चत्र भुज के आपसे बराबर भी हैं और समनांतर भी हैं यह जो दो परणाम आपको मिले कि CF समनांतर BA तो BA की जगा पर बीडि भी लिख सकते हैं तो दूथरा परणाम आप यहाँ पर लिख लें यहां हम आते हैं इसको दो चीजें मिली why in i Warum adal डिभी एक प्रवर आपको यह मिला था इस दुतरा प्रवर्णाम उला था कि crates 730, nachby还有 in figure-le to do to do so key group अब का प्रवर लिखने कि η आप समस्थ सावनाथ चरव ने कि यह डिडि अच्छा प्रवर इस बीडिया थे डिडिद लिक्रेया थो आप देखिए्ए दो और इस चतर भूझ में, B, C, F, D में, आमने सामने की दोनों भूझाएं बराबर भी रहीं, और समनानतर भी हैं। यही आपको प्रमानित करना था। एक चीज़ तो आपने प्रमानित की कि दोनों चतर भूझ चत्रभुज B C F D 17 चत्रभुज है, इसलिए B C 17 होगा D E के, इसे हम मिटा के लिखते हैं, तो बात बहुत स्पस्ट हो पाएगी, इन प्रणामों को हम यहाँ पर फिर से लिख लें, हमें मिला है कि C F बराबर D B, C F बराबर D B, C F बराबर D B, इसे हम B D भी लिख सकते हैं, C F 17 B D, आप इसे चत्रभुज में देखिए, इस आकरिती में देखिए, तो पता चलेगा हम कह रहे हैं कि C F B D के बराबर भी है, और समानांतर भी है, यानि यह जो चत्रभुज है, B C F D, इसलिए B C F D एक समानतर चत्रभुज है, बच्चों आपने अपनी समस्या को आदे थे ज़्यादा हल कर लिया है, चूंकि B C F D समानांतर चत्रभुज है, इसलिए आप कहा सकते हैं कि B C D E के समानांतर है, B C E समानांतर है, D F के और इसलिए D E के भी, तो B C E समानांतर आप चाहें तो इसलिए D F लिख लें, और इसलिए आप लिख सकते हैं कि B C E समानांतर है D E के भी, यह जो बाद आपको सिद्ध करनी थी, उसमत यही थी, यह जो मद्द बिन्दो मिलाने वाला रेखा करने वह समानांतर है, यह आपको यहाँ पर मिल रहा है, सिद्ध करना है कि BC समनांतर DE यहाँ पर है BC समनांतर DE यहाँ आपने DE समनांतर BC लिखा है यह चीज़ आपने हाँ पर प्रमानित की अब दूसरा हिस्सा बज़ गया है जो कहता है कि DE इस भुजा का आधा भी है यह कैसे कर पाएंगे आप अब आप देखिए फिर से इस समनांतर चतर फिशे गौर करिए कि चुकि यह समनांतर चतर बुज़ है तो आपने सामने की भुजाएं बराबर भी होंगी और समनांतर भी होंगी तो अभी आपने BC समनांतर DF किया था अब आप करेंगे BC बराबर DF के दूसरा रिजल्ट है BC बराबर भी है DF के अब आप देखिए DF हमने जो बनाया था उसमें आप पहले लिख चुके हैं कि EF और DE दोनों बराबर हैं क्योंकि आपने इसकी रचना इस तरह की थी कि वो इसके बराबर है यानि DF और EF दोनों बराबर हैं तो आप इस पूरे DF के जगह पर लिख सकते हैं दो गुड़िक DE यह हो जाएगा BC बराबर दो DE या इसे आप दूतरी तरह से भी लिख सकते हैं कि DE बराबर एक बटे दो BC तो देखिए यह भी आपने प्रूफ कर लिया कि जो DE है वो BC की आधी है यही आपको प्रवाणित करना था DE BC की आधी है यह चीज़ आपने है प्रूफ कर लिए कि जो DE की लंबाई है वो BC की लंबाई की आधी है यानि रेखाखंड जो तरिभूश के दो भुजाओं के मद्द मिंदों को मिलाने वाला रेखाखंड है वो तीसरी भुजा का आधा है तो दो चीज़े प्रमाणित की आपने कि किसी भी तरिभुश में तरिभुश की किनी दो भुजाओं के मद्द मिंदों को मिलाने वाला रेखाखंड तीसरी भुजा के समानांतर भी है यह आपने यहाँ प्रूफ किया और लंबाई में उसका आधा भी है यह आपने यहाँ प्रूफ किया तो यह एक बहुत ही महत्पूर्ण प्रमे है जिसे आप मद्द बिंदों प्रमे के नाम से जानते हैं वो बस इतना ही है और इसे आप बहुत आसान इसे कर सकते हैं एक बार कोशिश कीजिए रुक रुक के कोशिश कीजिए अपने दोस्तों के साथ मिलकर कोशिश कीजिए आप इसे बहुत अच्छी तरह कर पाएंगे करके देखें अब आप उपर दिये गए प्रमे का विलोम लिखिए और उसका सत्यापन कीजिए